ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। दिल्ली दंगे तारीखी रहे। दिल्ली दंगों में जिंदा बचे मुसलमानों को अब जिंदगी बचाने की चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है। पुलिस के जरिए की जा रही अंधाधुंध गिरफ्तारियां, फर्जी मुकदमे और मीडिया ट्रायल जैसे चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है। आज ताहिर हुसैन पर ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग का मामला दर्ज किया है। उन पर पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया से जुड़े होने का भी इल्जाम लगाया गया। क्या यह समझा जाए कि दंगों का ठीकरा किसी तथाकथित मुस्लिम तंजीमों के सर फोड़े जाने की साजिश रची जा रही है? मीडिया ट्रायल ने ताहिर हुसैन के बहाने मुसलमानों के सर पर ही दंगों का इल्जाम लगा दिया गया है। ऐसे में वे सवाल गायब हो गए जो, जो होने चाहिए थे। सवाल होना चाहिए था कि हजारों की तादाद में एक ही जमात, एक ही समुदाय के लोग शरणार्थी क्यों बने हुए? मरने वालों में सबसे ज्यादा लोग एक ही तबके के क्यों हैं? एक ही तबके के मकानों, दुकानों में तबाही के निशानात क्यों हैं? गिरफ्तार लोगों में भी एक ही तबके के लोगों की अक्सरियत क्यों है? कपिल मिश्रा, प्रवेश वर्मा, अनुराग ठाकुर, गिरिराज सिंह जैसे फायर ब्रांड कायदों को हुकूमत की जानिब से तहफ़्फ़ुज़ क्यों मिल रहा है? क्या इनके बयान दिल्ली को जलाने वाले नहीं थे? कपिल मिश्रा दिल्ली इंतखाबात के दौरान अपनी सैकड़ों की हिमायतों के साथ दिल्ली की सड़क पर उतरकर नारा लगा रहा था कि देश के गद्दारों को गोली मारो, इस तरह के, लेकिन इसके बावजूद उसके खिलाफ कोई कार्रवाई अब तक क्यों नहीं हुई? तेईस फरवरी को उसने पुलिस की मौजूदगी में जो बयानबाजी की थी उस पर भी कोई कार्रवाई नहीं हो पाई। बड़े अफसोस के साथ यह भी कहना पड़ रहा है कि यह जो लोकतंत्र है भारत का, इसमें अक्सरियतवाद नजर आ रहा है। तो इसमें अवाम की हिमायत के लिए जो कुछ करना पड़े वो करने के लिए यहाँ पर नजर आ रहा है। जब कोई, अ, राष्ट्र बहुसंख्यवाद से मुतासिर हो जाता है तो वहाँ इंसाफ मिलना बहुत मुश्किल हो जाता है। और वैसे भी जब एक तबके के खिलाफ नफरत, लिंचिंग, दंगा और मुख्तलिफ इल्ज़ाम, मुख्तलिफ बयानबाजी इख्तदार हासिल करने के लिए सीढ़ियां बन जाए तो वह संयोग नहीं बल्कि प्रयोग बन जाता है। लिहाजा जो दंगों में बचे गए हैं वो जेल में सड़ेंगे और दस, बीस, पंद्रह साल बाद अदालत उन्हें, अ, बाइज्जत बरी कर दी जाएगी, इंसाफ देने का दावा किया जाएगा। तब शायद ये सवाल किया जाए कि देरी से दिया गया इंसाफ नहीं बल्कि नाइंसाफी है। नॉर्थ ईस्ट दिल्ली में दंगाइयों को किस हद तक पुलिस का तहफ़्फ़ुज़ हासिल हुआ, इसके कई वीडियोस मौजूद है। वही पुलिस दंगों में मारे जाने से जिंदा बचे मुसलमान समाज के खिलाफ एक तहरीक छेड़ती नजर आई है। लोगों की गिरफ्तारियां जारी हैं, इन पर संगीन इल्जाम, इल्जामात लगा रहे हैं और इनसे जुर्म कबूल करवा रही है। पुलिस किस तरह इकबाल जुर्म कराती है यह किसी को समझाने की ज़रूरत नहीं है और ना ही ये छिपी हुई बात है। पुलिस आ, किस जहनीत से मुतासिर होकर काम कर रही है यह भी कोई अलग नहीं है। इस दंगे के दौरान राम मंदिर को दंगाइयों से महफूज करने वाले उस्मान सैफी को भी पुलिस ने गिरफ्तार गिरफ्तार कर दिया। यह एक बड़ी अजीब घटना इसमें हुई है। लगभग हर एक मुस्लिम परिवार इस गिरफ्तारी की जद में आ चुका है। इन्हीं दंगों में फैसल फारूकी के स्कूल को दंगाइयों ने पूरी तरह से आग के हवाले कर दिया था, लेकिन पुलिस ने इन्हें ही दंगे का आरोपी समझकर अब गिरफ्तार भी कर दिया और उसमें मुकदमे भी दायर कर दिए। दंगाई लूट मार करके, आगजनी करके अपने ठिकानों को लौट गए। अब इन्हीं लोगों को पुलिस के दमन का सामना करना पड़ रहा है जो दंगे में किसी तरह अपनी जान बचाने में कामयाब रहे, अब मुकदमों में उन्हें घसीटा जा रहा है। इन्हें मुख्तलिफ मुकदमात में फंसाकर इन्हें एक तरह का अजाब देने की साजिश यहाँ चली जा रही है। हर एक फसाद सांप्रदायिक दंगे के बाद ऐसा ही होता नजर आ रहा है। तस्वीर तकरीबन हर फसाद के बाद हर शहर की इसी तरह की होती नजर आ रही है। दंगा के दौरान पुलिस कार्रवाई दंगाइयों का किस तरह तहफ़्फ़ुज़ करती है और दंगे के बाद उन्हीं लोगों को गिरफ्तार कर लिया जाता है जिनकी जान माल का दंगे में सबसे बड़ा ज़्यादा सबसे ज़्यादा नुकसान होता है। दिल्ली दंगा किसने भड़काया, किसने बस भर कर दंगाइयों को दिल्ली भेजा, इसके मुकम्मल सबूत मौजूद हैं। व्हाट्सएप पर दंगाइयों की किस तरह हौसला अफजाई और महिमा मंडन किया गया, इसके भी तमाम सबूत मौजूद हैं। मस्जिद मज़ार आग को आग के हवाले कर दिया गया, मकानों दुकानों इंसानों को तक जलाया गया। दंगाइयों के तमाम वीडियो मौजूद हैं, कॉल रिकॉर्डिंग मौजूद हैं, व्हाट्सएप के स्क्रीनशॉट्स मौजूद हैं। इसके बावजूद पुलिस का चाबुक सिर्फ एक तरफा चलता नजर आ रहा है। जब स्टेट टेररिज्म एक ही समुदाय एक ही मजहब के लोगों की नस्ल कुशी पर आमादा हो जाए तब सबूतों के मायने नहीं रह जाते। इससे पहले भी बताया गया कि मुसलमान इस देश का इकलौता अकलियती माशरा है जिस पर तमाम तरह के इल्ज़ामात लगाकर दंगों में मारकर लिंचिंग में दंगाई नेता बन जाता है। यह इस देश की बदकिस्मती नहीं तो क्या है, या तो फिर ये मुसलमानों की बदकिस्मती है कि देश के सबसे ताकतवर राजनीतिक दल की मुसलमान एक तरह से खुराक बना हुआ। ये दौर इस देश के लिए और मुसलमानों के लिए बहुत ही बुरा दौर है। ये दुआ करते हैं सभी मिलकर, हम ये दुआ करते हैं कि इस मुल्क की अमन भाईचारगी बरकरार रहे, वरना इस देश के वजूद को ख़तरा हो सकता है। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।